क्या आप लोगों को भी लगा जो मुझे लगा कि Vivian Dsena ने जो है Makers का प्लान जो है वो फेल किया है? जो सवाल जो है हिना खान ने पूछे, वो सवाल जो है हिना खान को बोले गए थे कि वो सदस्यों से पूछे, और वैसे जो है उसने सदस्य से पूछे, स्क्रिप्ट जो है बनी हुई होती है, पर ये सवाल इसीलिए पूछे जाते हैं कि इनके असली चेहरे जो है वो सामने आए, या तो इसीलिए पूछे जाते हैं कि इनकी स्ट्रॉन्ग दोस्ती जो दिखाई दे रही है, जो स्ट्रॉन्ग रिश्ता दिखाई दे रहा है, गलती से भी अगर किसी ने गलती कर ली तो उसमें दरार आ जाए और उसको देखने में जो है Makers को बहुत ज़्यादा मज़ा आए और लोगों को जो है इसके ऊपर बात करने का एक मुद्दा मिल जाए। जैसे कि हिना खान आई, हिना खान एक्चुअली में शेर खान है और रियल फाइटर है। आप सब लोगों को पता ही है कि आखिरकार किस चीज़ से वो फाइट कर रही हैं। और तो और मैं आप लोगों को ये चीज़ बताऊं कि हिना खान जब सेट पे पहुंची थी तब उसके बाद सलमान खान ने एक घंटा हिना खान को एक्स्ट्रा दिया और उनके साथ बैठ के जो है हिना खान को काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट भी किया। तो अब विवियन से जो है एक सवाल पूछा गया, तीनों ग्रुप से जो है सवाल पूछा गया, कौन है लॉयल, कौन आपके ग्रुप में है जो कि लॉयल होने का ढोंग करता है। तो विवियन ने वहां पर बोला कि हमारे ग्रुप में ऐसा कोई है ही नहीं, ऐसा उसको लगता ही नहीं है। पर अगर चाहते तो डेफिनेटली जो है कुछ घुमा फिरा के जो है सवाल भी पूछ सकते थे, पर विवियन ने इसका क्लियर कट जो है वो जवाब दिया और सब लोग जो है ये चीज़ मानते भी हैं। पर दूसरे लोगों ने जो है इस सवाल का जवाब दिया क्योंकि वो आखिरकार ग्रुप में नहीं हैं, वो अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से जो है बैठे थे। जैसे कि ईशा ने बोला था दिग्विजय को कि बार बार बोलता कि मैं इस ग्रुप में नहीं, मैं उस ग्रुप में नहीं, तो फिर तू अभी ग्रुप में बैठा ही क्यों है, तुझे जो है चाहत और यामिनी के साथ बैठे होना चाहिए था। वहां पर एक्चुअली में ये स्टैंड मुझे दिग्विजय का भी सही नहीं लगा, जिस तरीके से वो बोल रहा था पर बैठा वो ग्रुप में था, तो आखिरकार वो चाहता क्या है, समझाना क्या चाहता है, क्या पागल बैठी है जनता बाहर जो कि कुछ भी बोलेगा और जनता वही सब चीज़ें जो है वो मान लेगी। पर हाँ, दिग्विजय के चंद फैंस जो है वो बात मानेंगे ज़रूर, पर जो लोग न्यूट्रल इस शो को देख रहे हैं वो बातें ये मानते नहीं हैं, जैसे कि मैं। इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाज़त, नमस्कार।